मैं आपको सब्सक्राइब करता हूँ मेरी इस चैनल पर तो दोस्तों अपने हम जीसी लियोंग की स्रीज को आगे बढ़ाते हुए अपने जो फर्स्स लेसने उस पर चलेंगे दोस्तों मैं कोई बात बढ़ना चाहता हूँ जीसी लियोंग जो है वो कहीं न कहीं एक हायर बुक है हायर बुक कहने से मेरा मतलग यह कि ऑथर यह मान के चल ला कि आपको बेसिक्स आते हैं तो उसमें बेसिक्स को इसकिप कर दिया तो सरकाल सब लाइतिटीड हम लाइतिटीड और लॉइंग दोनों चीजों में लोगोंको बहुत प्रावलम होती है तो मैं आपको इसको ढब समझा देता हूँ दोस्तों सरकार पहले latitude के open दिखेंगे, देखे, latitude को समाजने का सबसे अच्छा तरीका में पास यह है, यह figure है, दोस्तों यह figure मैंने जिसी लिओं के किताब से ही उठाई है, तो दोस्तों जब आप यह जो आप देख रहे हैं, यह वाली, यह North Pole हो गई, यह South Pole हो गई, दोस्तो यह जो lines हैं, यह lines को ही has latitude कीanka कहते हैं, इनको degree में measure किया जाता है, from the center of the earth, centre of the earth से degree में measure किया जाता हैly महारो यह center of the earth है, तो यहां से आप इस समझ्छो, हाब येक आर्थ है उपना यहां पä एक center हो गया, आप महारो यहां पे हो, यहां से आप यहां चलेगा, ठीक है? तो यहां से जो आप यहां चले गए तो हम सब जानते हैं कि एक जो सर्कल होता है वो 360 डिग्री का होता है सर्कल को डिग्रीज में मेजर करते हैं तो यहां से आप यहां चले गए तो आप कितने डिग्री घूमें किटने डिगरी आप यहां से वहां गये, तो इसको हम डिग्री में मेजर करेंगे दोस्तो यह parallel lines होती है यह parallel और perpendicular तो मैं महन कहले हैं लोगे पता होगा तो यह parallel lines होती है, दोस्तो एक एक चीजी और इसको हम एक डिग्री, मालों आप यह 306 एक circle हो गया यह सरकल 360 डिग्री का होता है और यह इसमें एक डिग्री 111 किलोमेटर का होता है यानि 69 माइल्स और इसको फॉर्दर हम सब डिवाइड करते हैं वन डिग्री को 60 मिनिट्स में यानि एक घंटा तो दोस्तों अब इसमें आगे चलते हैं अब लैटित्यूड को थुर्शी बात कर लिते है देडित्यूड किसे कहताई है ज्काफिटूड बोल सकते हैं। तो इक्वेयटर लाइटिट्यूड तो इस में पढ़ लिया अब देखते लॉंगुड आ लाइटिटूड के बारे मैं। आप यह देख लो यह नॉर्थ पोल यह साउथ पोल यहां से आप सीधी रेखा कीचो दोस्तों यह सीधी रेखा कीचो इस सीधी रेखा को हम बोलते हैं प्राइम मिरीडियन इसी को हम बोलते हैं प्राइम मिरीडियन प्राइम मिरीडियन के अलोंग जो भी जो भी चीजे तो इसे हम बोलते हैं लॉंगिटूड तो अब अब इसमें तो दोस्तों इसको प्राइप मेरीडियन बोलते हैं और इसको और इसी को यह हाफ सरकल्स होते हैं अब आप बोलो कि सबंग लॉंगिटूड पी पड़ी हम इसके जॉरत थी दोस्तों बहुत जरूत है इसकी इस विएसे हम कहीं कहीं का भी लोकेशन पता कर सकते हैं दोस्तों आज के जमाने में GPS आ गया है, GPS उसी पर काम करता है, लोगरिटूट और लागरिटूट पर ही काम करता है, उसी के थूरू आप अपना लोकेशन बता सकते हो, किसी भी जगह का लोकेशन बता सकते हो, आप जैसे दिल्ली कर, मैंने यह एक्जामपल लिया है, लोकेश यह पॉइंट करति है, तो यह दिखिया, यह पॉइंट हो गया, यह पॉइंट लोकेशन ब्लोमल्हें केसे यह जो latitude होती है वो parallel होती है सब एक दूसरे से parallel और देखिए दोस्तों यह जो लाइन हो गया यह 20 से जो लाइन गुजरता है 0 degree से जो लाइन गुजरता है समझ रहे ना जो center होता है center से जो लाइन गुजर रहे है उसको prime meridian बोलते हैं जो एक सीधी रेखा होती है ठीक है चलिए दोस्तों बहुत बड़ी है बात है समझ में आ गया होगा आपको बिल्कुल समझ में आना चाहिए तो दोस्तों अब अब अपल चलते हैं अगल को तो जाता है में फिल्कुल्स कोउं कॉन से होते हैं दोस्तों में ली पांच दिखा देता हूं और यह देखिए दोस्तों बहुत खुश्व क्रियर्फ यह अर्थ अपनी एक्सेस पे थोड़सी टिल्ट होती है इस तो यह दिखें दूस्तों यह सारे लाइन पैरलल दोस्तों Att cartridge सर्क lion कहीं ना factor जो सबसे उपर होता है मतलगे एक्वेटर होता उसके उपर Ele опер उसके उपर मैं आपको एक्षनिंटर सेफ़ दिखा लेता हूं का द मुण कि यह देखो आप है दोस्तों यह नॉर्थ हो गया तो इसलिए 66 डिगरी नॉर्थ की और अब देख लेते हैं टॉपिक आप कैंसर के बारे में दोस्तों यह ट्रॉपिक आप कैंसर हो गया यह 20 होल 23 होल 1 बै 2 डिगरी नॉर्थ की तरफ होती है ठीक है यह अपना हो गया इक्वेटर इक्वेटर दोस्तों 0 डिगरी होता है जीरो डिगरी हम यह से शुरूव करएंगे अगर किसी भी डिस्टेंस को किसी भी पोजीशन को हमें अगर हम पहले यहीं से स्टार्ट करेंगे जीरो से स्टार्ट करेंगे मालों यहां पर strategically करते हैं कि अत्ição का इसी को माना जाता है के पास आता है यह हो जायागा 66 hole 1 by 2 degree south दोस्तों अब आप सोचोगी इनको क्यों locate कर रहा है दोस्तों कही ने जैसे equator को हम point of reference मानते हैं उसी तरह कही ने कही इन lines को हम point of reference के थ्रू लेते हैं जहां से हम किसी भी distance को किसी location को locate कर सकते distance को measure कर सकते हैं ठीक है आपको बहुत अच्छी से समझ में आ गया होगा चल यह बहुत बढ़ी है दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा बहुत अच्छी से चलो बहुत बढ़ी है अब दोस्तों एक चीह आता है सोलेस्टिक सोलेस्टिक क्या होता है तो सोलेस्टिक हम उसे सोलेस्टिक कहीने एक इवेंट होता है तो इसमें क्या होता है यह दो बार होता है मतलब कि एक एन्वली बस दो बार होता है पहला होता है जो जून 21 को और दूसर दिसंबर 21 को तो दोस्तो अपना पहला लेशन यह बेसिक्स ही था बेसिक्स ही हम मानो आप इसको यह मैंने बस बेसिक टर्म बताए हैं जिसमें जिसे आपको आगे पढ़ने में प्रॉब्लिम नहीं होगी तो और मैं आशर करता हूँ दोस्तो कि आपने एक बुक जरूर खरक लिया होगा द ठीक है चलिए बहुत बढ़ी हैं तो दोस्तो आज के लिए बस नहीं समात करते हैं अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों को साथ से जरूर करें और आज के लिए बस देट सौल जहें